हाव रूफीक्स वान प्लस एट प्रो कैमरा ब्लेक स्क्रीन एंड नोट ओपिनिंग प्राब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभी का तिकिराज यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है आपने वान प्लास के दिवाइस में केमरा ब्लेक स्क्रीन एंड नोट ऑपिनिंग प्राब्लम सौल्फ कैसे कर सकते तो दोस्तों अगर आपका जो कैमरा है वह सिर्फ और सिर्फ ब्लेक हो रहा है और साधी साथ और नियों पार रहें तो के से आपको सौल्फ करना है यही मैं आपको इस वीडियो पर solution शो करके बताने वाला हूँ ठीक है तो fix करने के लिए आपको वीडियो जो है पुरा देखना होगा शुरू से लेके आन तक जितना भी solution है step by step process to process आपको follow करना है उसके बाद आपका problem solve हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए bell icon को click करें अगर आप online पेसा कमाना चाते तो दोस्तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं स नेक्स्ट में आपको जाना है apps and notification पर और उसके वाद आपको see all apps पर क्लिक करना है and then आपको यहाँ पर camera option open कर लेना है उसके बार आपको जाना है storage पर clear storage पर क्लिक करना है और okay कर देना है जैसे okay करेगा आपको बेक करना है make sure सारे permission enable रहे उसके बार mobile को restart करके चेक करके देख तो recent button पर क्लिक कीजिए और clear all पर क्लिक कर दीजिए ठीक है तो clear हो जाएगा आपका camera भी restart हो जाएगा mobile भी restart कर देगा तो उसके बाद आपका problem fix हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने problem fix कर सकती है by any chance अगर इसके बाद भी problem solve नहीं हो रहा है तो आपको क्या कर करना है mobile को safe mode पर reboot करके देखिए उसके लिए power button को press and hold करके रखना है power off के switch को 2 seconds क्लिक करके रखना है और okay कर देना है जैसे ही okay करेगा आपको यहाँ पर दिखेगा कि आपके phone off हो रहा है और जब safe mode पर आपका mobile restart हो जाएगा आपका problem भी solve हो जाएगा by any chance अगर आपका problem solve नहीं होते तो दोस्तों आपको जाना है setting उसके बाद आपको जाना है system पर और software को update कर देना है जैसी दोस्तों आपका software update होगा आपका problem भी fix हो जाएगा तो इस थरीके से दोस्तों आप अपने camera black screen and not opening problem solve कर सकते हैं तो यह था दोस्तों आपका solution उमीद करते हैं आपको वीडियो पसने होगा आज के लिए बस इतना ही thanks for watching